अध्याय सत्र विकास की समझ बच्चों, क्या आप जानते हैं विकास क्या है? हमारे कल के जीवन से, आज के जीवन के बीच जो परिवर्तन हुए हैं, वही विकास हैं आप जानते होंगी, पहले हम संचार के लिए पत्रवभार या टेलिफोन का प्रयोग करते थे लिकिन उनकी जगा आज हम मोबाईल फोन का प्रयोग कर रहे हैं, मोबाईल का प्रयोग नकेवल बातचीत के लिए कर रहे हैं बलके अन्य बहुत सारी सुधाय जैसे विबिन प्रकार के बिलो का दुखतान, ओन्लाइन शॉपिंग, बैंकिंग सुविधा, रेल संबंदी जानकारी और देश दुनिया की तमाम खबरों को हम मोबाईल के माध्यम से घर बैठे आसानी से प्राप्त कर सकते हैं बच्चो यही नहीं आप अपने सिक्षा से संबंदी कई माध्यम जानकारी भी मोबाईल से प्राप्त कर सकते हैं तो आईए देखते हैं सिक्षा के छेत्र में कौन-कौन से माध्यम विकास हुए हैं बच्चो क्या आपने कभी अपने घर के किसी बड़े सदसे से यह जानने के कोशिस की है कि उनके समय के विध्याले कैसे होते थे हमारे समय में हम विध्याले में सिक्षा के लिए सिक्षक या किताबों परिनिर्वर होते थे लेकिन सिक्षा जगत में आए महत्वपड विकास के कारण आज आपके पास MMTB यानि Multimedia Textbook और QR Code जैसी तक्निके हैं जिनके माधियम से आप अपने विशय की सिक्षन समागरी आसानी से प्राप्त कर सकते हैं यही नहीं सिक्षा के छेत्र में हो रहे हैं विकास ने ब्लेक बोड के जगा वाइट बोड या स्मार्ट बोड का रूप ले लिया है और इनी सबी विकास के कारण आज हमारी साधारन कक्षा है स्मार्ट क्लास के रूप में तब्दिल हो चुकी है बच्चो, सिक्षा के छेत्र में हो रहे हैं विकास की तरह ही स्वास्त के छेत्र में भी कई महत्वपुन विकास हुए हैं स्वास्त के छेत्र में होने वाले विकास को समझने के लिए आइए हम अपने ही राजी की स्वास्त सुविधाओं पर एक मज़र डाले हम आज देखते हैं कि हमारे राज्ज में निजी और सार्वजनिक दोनों ही छेत्रों में महातुपर्ण सुरुधाओं और अत्याधिनी तक्नीकों से युगत कई अस्पताल खुल गए हैं जैसे राजपूर में इस्थित एम्स और बच्चों की हिदय रोग से संबंधित बीमारियों के इलाज के लिए श्री सत्य साही संजीविनी अस्पताल मेया राजपूर में इस्थित हैं उसी प्रकार पुरानी तक्नीकों की जगा अब हम चिकिस्वा के छेत्र में अत्याधिनीक उपकरण और नई मशीनों जैसे सिटी इसकें, MRI, X-ray मशीन, ECG मशीन जैसे अत्याधिनीक तक्नीकों से युगत मशीनों का प्रयोग हम कर रहे हैं इससे हमारी बिमारियों का आसानी से पता लगाया जा सकता है और बिमारियों की सटी जाच की जा सकती है जिससे मृत्तिदर में भी कमी आई है